नवरात्रि आने वाली है और हम सभी नवरात्रि में नौ दिन के व्रत करते हैं। नौ दिन तक एक ही खाना खाकर हम बोर हो जाते हैं, इसीलिए आज मैं लेकर आई हूँ आपके लिए व्रत में खाए जाने वाले डोसे की रेसिपी। इसे बनाना बहुत आसान है, तो चलिए शुरू करते हैं।
हेलो एवरीवन, मैं हूँ शिवानी और आपका स्वागत है मेरे किचन में।
सबसे पहले हम एक कप समा के चावल और आधा कप साबूदाने को तीन से चार घंटे के लिए भिगो कर रख देंगे। मैंने इनको चार घंटे के लिए भिगो दिया था और ये देखिए साबूदाना अच्छे से फूल गया है, एकदम सॉफ्ट हो चुका है और चावल भी सॉफ्ट हो गए हैं। अब हम एक मिक्सी का जार लेंगे और उसमें चावल को डाल देंगे। साबूदाना भी इसी जार में डाल देंगे। इनके साथ हम तीन चौथाई कप दही डालकर अच्छे से पीस लेंगे। ये देखिए हमने साबूदाना और चावल को अच्छे से पीस लिया है। अब हम इसे ढककर आधा घंटे के लिए रख देंगे। अब हम एक चटनी तैयार करेंगे। इसके लिए हमें चाहिए आधा कप कच्चा नारियल, उसे हम ऐसे टुकड़ों में काट लेंगे। एक चौथाई कप भुनी हुई मूंगफली, दो हरी मिर्च, आधा इंच अदरक और आधा कप दही। अब इन सभी को सेंधा नमक डालकर अच्छे से पीसकर तैयार कर लेंगे। ये देखिए चटनी एकदम तैयार है। अब हम इसमें तड़का लगाएंगे। मैं यहाँ पर सिर्फ जीरे का तड़का लगा रही हूँ, आप इसके साथ करी पत्ता भी डाल सकते हैं। चटनी तैयार है। अब हम डोसे के लिए आलू तैयार करेंगे। इसके लिए हम एक पैन को गर्म करेंगे और उसमें एक चम्मच घी डालेंगे। घी गर्म हो जाए उसके बाद हम इसमें आधा चम्मच जीरा डालेंगे। जीरा चटक जाए इसके बाद हम इसमें आधा इंच अदरक को ऐसा लंबा लंबा काट कर डालेंगे। दो से तीन हरी मिर्च को भी लंबा लंबा काट कर डालेंगे। अब इनको हल्का सा भून लेंगे। ये देखिए इनका हल्का सा कलर चेंज हो गया है। अब हम इसमें दो उबले हुए आलू को ऐसे काट कर डालेंगे। अब इनको लो टू मीडियम फ्लेम पर दो मिनट के लिए अच्छे से पकने देंगे।
अब हम इसमें आधा छोटा चम्मच काली मिर्च डालेंगे। स्वाद अनुसार व्रत का नमक डालेंगे। अब हम इसे इस तरीके से चलाते हुए एक मिनट के लिए और पकने देंगे। इससे हमारा मसाला आलूओं में अच्छे से मिक्स हो जाएगा। मसाले अच्छे से मिक्स हो गए हैं। अब हम इसमें थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया डालेंगे और अच्छे से मिला देंगे। अगर आप व्रत में हरा धनिया नहीं खाते हैं तो आप इसे स्किप कर सकते हैं। हमारे आलू एकदम तैयार हैं। अब हम डोसा बना लेते हैं। आधा घंटा हो गया है। अब हम इसमें एक चौथाई चम्मच नमक डालेंगे। इसे अच्छे से मिला देंगे और हमारा बैटर एकदम तैयार है। अब हम डोसा बनाते हैं। इसके लिए हम एक तवे को गर्म करेंगे। जैसे ही तवा गर्म हो जाएगा, हम उस पर थोड़ा सा पानी डालेंगे और उसे अच्छे से पोंछ देंगे। अब हम बीच में थोड़ा सा बैटर डालेंगे और इस तरीके से गोल गोल घुमाते हुए हम इसे फैला देंगे। इसके बाद हम इसके किनारों पर थोड़ा सा घी डाल देंगे। अब हम इसे लो टू मीडियम फ्लेम पर पकने देंगे। ये देखिए, इसका कलर चेंज हो गया है और ये अच्छे से सिक भी गया है। अब हम इसे फोल्ड करेंगे। आप इसे लो टू मीडियम फ्लेम पर ही सेकेंगे, तभी ये एकदम क्रिस्पी बनकर तैयार होगा। तवा बहुत गर्म है, हम इस पर फिर से थोड़ा सा पानी डालेंगे और अच्छे से पोंछ देंगे। बीच में थोड़ा सा बैटर डालेंगे और घुमाते हुए फैला देंगे। इसके किनारों पे थोड़ा सा घी लगा देंगे और उसे लो टू मीडियम फ्लेम पर सेकेंगे। ये देखिए, इसका भी कलर चेंज हो गया है, ये भी अच्छे से सिक गया है। इसे भी हम फोल्ड करके निकाल लेंगे।
इसके बाद हम इसकी प्लेटिंग करेंगे। इसके लिए जो हमने आलू तैयार किए थे उसे रखेंगे। आप चाहो तो आलू को इस प्रकार भी रख सकते हो या फिर डोसे के अंदर भी फिल कर सकते हो। इसके बाद जो हमने चटनी तैयार की थी उसे रखेंगे और फिर dosa रख देंगे। व्रत में खाए जाने वाला dosa एकदम तैयार है। आप इसे ज़रूर ट्राई करें। अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आए तो मेरी वीडियो को लाइक और शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.